yummy और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए लाल रंग के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए, ये बिल्कुल फ्री है। और bell icon को भी ज़रूर प्रेस कीजिए हमारी आगे आने वाली सभी रेसिपीज़ की जानकारी के लिए।
Hello friends, welcome to my channel yummy food kitchen. आज हम अपने kitchen में Navratris के व्रत के लिए स्पेशल रेसिपीज़ बनाएंगे। हम दो तरह की रेसिपी बनाएंगे। हम बनाएंगे dahi bhalle और फ्रूट डेजर्ट। दोनों ही रेसिपी आसानी से बनकर तैयार होती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। तो आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए हम ये रेसिपीज़ बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम फ्रूट डेजर्ट बनाएंगे। इसे खाने के बाद हमारे अंदर एनर्जी आती है।
Fruit Delight बनाने के लिए सबसे पहले बाउल के अंदर हम दही डालेंगे। दही हमें मीठा ही लेना है, खट्टा दही नहीं लेना। अब हम इसके अंदर पाउडर शुगर डालेंगे। इसके अंदर हमें पाउडर शुगर ही डालनी है, ये अच्छे से डिज़ोल्व हो जाती है। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करते हुए हम इसको बिल्कुल स्मूथ कर लेंगे। आप व्रत के अंदर जब पूरा दिन भूखे रहते हैं तो जब भूख लगती है तो कुछ एनर्जेटिक खाने का मन होता है, उस टाइम पर हम ये फ्रूट सैलेड बनाकर खा सकते हैं, हमें इससे खूब एनर्जी मिलेगी। अब हम इसमें क्रीम डालेंगे। मैंने क्रीम ली है, आप चाहें तो घर की मलाई भी ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप क्रीम ही लीजिए, उससे ये ज़्यादा अच्छा बनता है। अब इसे भी मिक्स करेंगे और मिक्स करते फ्लफ़ी और स्मूथ बना लेंगे। आप देख सकते हैं ये बिल्कुल स्मूथ बना हुआ है। बहुत ज़्यादा फ्रूट और ड्राई फ्रूट्स होने की वजह से ये बहुत ही ज़्यादा एनर्जी से भरपूर होता है। अब हम इसके अंदर रोज़ वाटर डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें वरना स्किप भी कर सकते हैं। और इसकी जगह आप इलायची पाउडर भी ले सकते हैं। रोज़ वाटर भी मिक्स कर लेंगे। हमारा ये बैटर बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। उसके लिए मैंने एक गिलास लिया है। उसके अंदर हम सबसे पहले हम क्रीम और कर्ड का जो मिक्सचर है उसकी लेयर लगाएंगे। हम ये सैलेड लेयर्स के अंदर सर्व करेंगे ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे। ये काले अंगूर लिए हैं, इन्हें मैंने दो हिस्सों में काट लिया और अब इसकी लेयर लगाएंगे। अब हम हरे अंगूर की लेयर लगाएंगे, कुछ अनार के दाने भी डालेंगे। इस तरह अगर हम सर्व करते हैं तो देखकर ही भूख बहुत ज़्यादा लग जाती है और खाने का मन करता है। अब हम इसके ऊपर सेब की लेयर लगाएंगे। फ्रूट आप अपनी इच्छा से इसमें से कोई भी स्किप कर सकते हैं और कोई दूसरा ऐड कर सकते हैं, जो आपकी इच्छा हो। सेब की लेयर लगाने के बाद हम क्रीम और दही का जो मिक्सचर बनाया उसकी लेयर फिर से लगाएंगे।
रोज़ सिरप डालेंगे। लग रहा है ना बिल्कुल बढ़िया, तो खाने में भी बहुत मज़ा आएगा। अब इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। मैंने ड्राई फ्रूट्स के अंदर किशमिश, काजू, बादाम और अखरोट लिया है और इन्हें मैंने आधे घंटे पहले भिगो कर रख लिया था और फिर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया। भीगे हुए ड्राई फ्रूट्स डालने से खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसके ऊपर आम की लेयर लगाएंगे। आम की लेयर लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर केले की लगाएंगे। मैंने इसके अंदर बहुत सारे फ्रूट्स का यूज़ किया है। केले की लेयर लगाने के बाद इसके ऊपर फिर से हम क्रीम का मिक्सचर पोर करेंगे। रोज़ सिरप डालेंगे, फिर से ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ऊपर से हम अनार के दानों के साथ इसे गार्निश करेंगे।
हमारा ये फ्रूट डेजर्ट बनकर तैयार है। अब हम dahi bhalle बनाएंगे।
Bhalle बनाने के लिए मैंने समा के चावल और साबूदाना लिया है। इन्हें मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब हम इन्हें एक मिक्सी के जार में डालेंगे और एक फ़ाइन पाउडर बनाएंगे। हमें इसका फ़ाइन पाउडर बनाना है। इस पाउडर को आप महीनों तक स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हैं और फिर जब भी आपको बनाकर कुछ खाना हो तो बनाकर खा सकते हैं, क्योंकि इससे डोसे भी बन जाते हैं, उत्तपम भी बन जाता है। हमारे पाउडर तैयार है। इसे हम, हम ड्राई रोस्ट करेंगे। इसे हमें कंटिन्यूस चलाते हुए रोस्ट करना है। इसको हम हल्का कलर चेंज हो जाने तक रोस्ट करेंगे। ये रोस्ट हो चुका है। इसे अब हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और गैस के ऊपर फिर से कढ़ाई रखेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे। इस कॉम्बिनेशन को बनाकर रखने से हमें फ़ायदा होगा कि जब भी हमें कुछ बनाना होगा तो वो हम झट से बना सकते हैं। अब हम इसके अंदर हरी मिर्च और अदरक डालेंगे और इसे सौटे करेंगे। व्रत में कुछ अच्छा चटपटा खाने का मन हो तो आप ये Bhalle बनाकर खा सकते हैं। हरी मिर्च और अदरक जब सौटे हो जाएंगे तब हम इसके अंदर जो पाउडर हमने रोस्ट किया है वो डाल देंगे।
और अब हम इसमें पानी डालेंगे। जितना हमने पाउडर लिया उसका दुगना हमें पानी डालना है। अब हम इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख सकते हैं कोई लम्स नहीं है। अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे, क्योंकि हम ये व्रत के लिए बना रहे हैं तो मैंने इसमें सेंधा नमक डाला है। इसे भी मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद इसको कंटिन्यूस चलाते हुए थिक हो जाने तक पकाएंगे। आप देख सकते हैं थिक होने लगा है, हमारा मिक्सचर थिक हो गया है। अब हम इसमें उबला और मैश किया हुआ आलू डालेंगे और आलू को हम इसके अंदर इस तरह मिक्स करेंगे जैसे कि इसमें हमने आलू डाला ही नहीं, कोई गुठली नहीं रहनी चाहिए। और चलाते हुए इसे पकाएंगे जब तक कि ये एक डो की तरह नहीं बन जाता। आप देख सकते हैं डो की तरह बन गया। अब हम इसे प्लेट में निकाल देंगे और ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का गर्म रह जाएगा तब हाथों को ग्रीस करेंगे और इसमें से थोड़ा-थोड़ा पोर्शन लेंगे और इस तरह रोल करते हुए एक बॉल का आकार देंगे। हमें ये बॉल स्मूथ बनानी है, कोई क्रैक नहीं होना चाहिए। और Bhalle का आकार भी थोड़ा छोटा ही होना चाहिए, बहुत बड़े Bhalle नहीं बनाने। ये बॉल बन चुकी है। इसी तरह हम अपनी सभी बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। हमारी ये सभी बॉल बिल्कुल स्मूथ बनकर तैयार हुई है। मैंने गैस के ऊपर ऑयल भी गर्म होने के लिए रख दिया है। इसे हम चेक करेंगे। अभी हमारा ऑयल गर्म नहीं हुआ है, हम एक मिनट और वेट करना है। ऑयल गर्म हो चुका है। अब हम इसके अंदर एक एक करके बॉल डालते जाएंगे। एक बार में हमें पाँच से छः बॉल ही डालनी है, पूरा पैन भरना नहीं है, वरना इनको फ्राई करने में प्रॉब्लम होगी। इन्हें बार बार चलाना भी नहीं है। जब एक बार नीचे से फ्राई हो जाएंगे तभी हमें इन्हें पलटना है। हम कलछी की सहायता से गर्म तेल इनके ऊपर डालते जाएंगे और इस बात का भी ध्यान रखना है कि Bhalla फूटना नहीं चाहिए।
हमारे Bhalle नीचे से फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें पलट लेंगे। इन्हें हम हल्के हाथों से पलटेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। आप देख सकते हैं नीचे से गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुके हैं। इन्हें पलट कर अब हम दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। हमारे Bhalle दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इसी तरह अपने और Bhalle भी बनाकर तैयार कर लेंगे। इन्हें कोई ज़रूरी नहीं है कि हम व्रत में ही खाएं, इन्हें हम नॉर्मल भी बनाकर खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। आप देख सकते हैं ये कितना क्रिस्पी बना है। जब हमें खाना उससे पाँच मिनट पहले ही हम जितने Bhalle हमें खाने हैं उतने भिगो कर रख देंगे। इन्हें ज़्यादा देर भिगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ पाँच मिनट के लिए भिगाएंगे। कवर करके पाँच मिनट के लिए रख देंगे। पाँच मिनट के बाद हमारे Bhalle आप देख सकते हैं भीग कर तैयार है। मैंने ये विस्क किया हुआ दही लिया है। इसके अंदर हम पाउडर शुगर डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम भल्ला चाट बनाकर तैयार करेंगे। मैंने एक डिस्पोजल प्लेट ली है। हल्के हाथों से Bhalle को स्क्वीज़ करेंगे और ये Bhalle इस प्लेट में रखते जाएंगे। इन्हें हल्के हाथों से ही निचोड़ना है। अब हम इसके ऊपर वो स्वीट दही जो तैयार किया है वो डाल देंगे। इमली की चटनी डालेंगे। हरी धनिया की चटनी डालेंगे। ये Bhalle बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। फिर से थोड़ा दही डालेंगे। अब हम इसके ऊपर नमक स्प्रिंकल करेंगे। ये सेंधा नमक है। काली मिर्च पाउडर स्प्रिंकल करेंगे।
व्रत के लिए स्पेशल हमारी ये दोनों ही recipes बनकर तैयार है। तो आप हमारी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.